ओम शांति, आपका स्वागत है आपके ही YouTube channel seek the soul the truth lies within में और आज का हमारा तीन सौ अड़तालीसवें दिन के ईश्वर वरदान आप सबका स्वागत है। आज परमपिता परमात्मा हमें आकारी मतलब कि फरिश्ता और निराकारी मतलब कि बिल्कुल सोल कॉन्शियस, शरीर का कोई भान ना हो, शरीर से अलग महसूस करना अपने आप को एक आत्मा समझ करके, इस स्थिति के अभ्यास द्वारा हलचल में भी अचल रहने वाले बाप समान भवा। तो आकारी और निराकारी स्थिति के अभ्यास द्वारा हलचल में भी अचल रहने वाले बाप समान भवा। कोई भी हलचल आती है उसमें अगर अचल रहना है तो उसके लिए हमें दो चीज़ों की प्रैक्टिस करनी है, एक है आकारी और दूसरा है निराकारी। देखें इसको विस्तार में है क्या ये। जैसे साकार में रहना नेचुरल हो गया है, इस फिजिकल बॉडी में हम आत्माओं का रहना हमें बहुत नेचुरल है। हर दिन शरीर को देखते रहते हैं, शरीर से काम करते रहते हैं, हाथ से पैर से काम करते हैं, आंखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं। लेकिन हमें मुक्ति चाहिए तो इस शरीर से चाहिए। मुक्ति किसको चाहिए? आत्मा को चाहिए। तो हम आत्माओं को इस शरीर से मुक्ति चाहिए। तो उस मुक्ति के लिए अगर हम इसके बहुत ही ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाएंगे शरीर के ऊपर, और अगर हम मेडिटेशन में बैठ करके हम क्या कर्म क्या कर रहे हैं, शरीर को इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, वो अगर हम नहीं देखेंगे तो हो सकता है कि हमारा इस शरीर से मुक्ति मिलना पीड़ाजनक हो सकता है। तो परमात्मा कहते हैं जैसे साकार में रहना नेचुरल हो गया, शरीर में रहना नेचुरल हो गया, ऐसे ही मैं, मतलब मैं कौन, आत्मा, आकारी फरिश्ता हूँ। फरिश्ता कौन होता है? ये नहीं कि आप अपने आप को फरिश्ता सफ़ेद लाइट का कोई समझें और आप उड़ते हुए देखें अपने आप को, वो फरिश्ता नहीं। फरिश्ता मतलब कि उसकी छोटी छोटी बातों का, दुनिया की छोटी मोटी जो ऊंच नीच की बातें हो जाती हैं, मेरे तेरे की बातें होती हैं, उन चीज़ों से हल्का रहने वाला व्यक्ति ही कौन है? फरिश्ता। जो लोभ में नहीं है, मेरे मेरेपन में नहीं है, है ना, जो औरों के साथ में घृणा नफरत नहीं करता है, वो हल्का रहता है, वो फरिश्ता आत्मा है। वो खुद भी हल्की रहती है आत्मा और दूसरों को भी हल्का रखता है। तो ऐसे ही मैं आकारी फरिश्ता हूँ और निराकारी श्रेष्ठ आत्मा हूँ। निराकारी मतलब कि हम आत्मा इस शरीर के बिना आए थे और इस शरीर के बिना हम आत्माएं पॉइंट ऑफ लाइट ऐसी दिखने वाले परमात्मा जैसी हम वापस जाएंगे। तो और निराकारी श्रेष्ठ आत्मा हूँ। ये दोनों स्मृतियां नेचुरल हों क्योंकि शिव बाबा है निराकारी और ब्रह्मा बाप है आकारी। अब शिव बाबा का हम देखते हैं ज्योतिर्लिंगम, या किसको कहते हैं, शिवलिंग कहते हैं, जिसमें ना हाथ है ना पैर है, वो एक आत्मा का एक सिंबल है। ऐसा ही है आत्मा का सिंबल, गोल होता है और बीच में ऐसे लिंग दिखाते हैं, तो वो एक पॉइंट ऑफ लाइट है, ज्योति का प्रतीक, इसलिए कहते हैं ज्योतिर्लिंगम, पॉइंट ऑफ लाइट। और गॉड को लाइट कहा जाता है, लेकिन गॉड का नाम क्या है? शिव है। अब काफ़ी सारे लोग होते हैं जो कि शिव और शंकर में कंफ्यूज होते हैं। शंकर जी का तो शरीर शरीरधारी दिखाते हैं, लेकिन शिव का जो शिवलिंग होता है परमात्मा शिव बाबा का, वो है निराकार, ना कोई स्त्री का आकार है ना कोई पुरुष का आकार है। इसलिए परमपिता परमात्मा कहते हैं कि हमें निराकारी स्वरूप में रहने की आदत करनी है, प्रैक्टिस करनी है। परमात्मा निराकार है सदाकाल, वह जन्मा है अभोक्ता है, कभी वो किसी माँ के कोख से जन्म नहीं लेते। लेकिन हम भी ऐसी पॉइंट ऑफ लाइट आत्मा शरीर में प्रवेश करती हैं, जन्म लेती हैं, उसके बाद में शरीर छोड़ देती हैं, उसको कहते हैं मृत्यु। लेकिन परमात्मा क्या है, जन्म मरण से न्यारे हैं, इसलिए उनका कोई शरीर दिखाई नहीं सकते हैं। इसलिए शंकर जी भगवान नहीं है, परमात्मा नहीं है, भगवान नहीं है, गॉड फादर नहीं है वो। शिव जिनके हाथ पैर नहीं है वो है निराकार परमात्मा। तो परमात्मा कहते हैं ये दोनों स्मृतियां नेचुरल हों क्योंकि शिव बाबा, बाबा मतलब पिता है निराकारी, उनका कोई हाथ पैर नहीं है, और ब्रह्मा बाप है आकारी। तो ब्रह्मा का है वो एक फरिश्ते जैसे हैं। अगर दोनों से प्यार हो तो समान बनो। अगर पिता से और एडम से प्यार हो तो उनके जैसा बनना चाहिए ना। एक बच्चा भी जो होता है वो अपने पिता को कॉपी करता है, लेकिन हमें अगर ज्ञान ही नहीं है कि पिता कौन है, क्या है, उनकी क्वालिटीज़ क्या है, वर्च्यूज़ क्या है, एडम कौन है, उनकी क्वालिटीज़ क्या है, उनके वर्च्यूज़ क्या है, कैरेक्टर्स क्या है उनके, है ना, उनके नेचर क्या है उनकी, अगर ये ना पता हो हमें तो हम कैसे उनके जैसे बनेंगे। इसलिए सारी दुनिया आज कलयुग बन चुकी है। लोगों के अंदर आज भ्रष्टाचार आ चुका है, क्योंकि वो जानते नहीं कि परमात्मा तो भ्रष्टाचारी है नहीं, परमात्मा तो विकारी है नहीं। लेकिन अगर परमात्मा को जानते तो हम भ्रष्टाचारी और विकारी बनते भी नहीं। इसलिए हम परमात्मा की पूजा भक्ति करते हैं, लेकिन उनको जानते नहीं है। इसको जानने के लिए आप ब्रह्मा कुमारी इस गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में आकर के सारा ज्ञान ले सकते हैं कि परमात्मा है कौन, उनकी क्वालिटीज़ क्या हैं, उनके वर्च्यूज़ क्या हैं, उनके जैसा कैसे बने ताकि हमें मुक्ति मिले पापों से। तो परमात्मा कहते हैं अगर दोनों से प्यार है तो समान बनो, साकार में रहते अभ्यास करो। साकार मतलब फिजिकल बॉडी में रहते अभ्यास करो। अभी अभी आकारी और अभी अभी निराकारी, कि अभी अभी मेरे थॉट्स क्या हों, बिल्कुल फरिश्ते जैसे हो। कोई सिचुएशन आई फरिश्ते जैसे हो गए, न्यारे प्यारे हो गए। मैंपन में आएंगे तो क्रोध आएगा, मेरा आइडिया था, मैंने सुझाव दिया था, मेरी बात क्यों नहीं मानी, देखा मेरी बात नहीं मानते तो ऐसे हो जाता है, मैं ही अकलमंद हूँ, तुम्हें कुछ आता नहीं है। तो ये सारी चीज़ें ये फरिश्ते ऐसी बातें करते नहीं है। और अभी अभी निराकारी, निराकारी मतलब कि मेरा इस दुनिया से कुछ लेना देना नहीं है, मैं मुक्त हूँ आत्मा, है ना। तो जो आत्मा मुक्त होती है, जिस जो अपने आप को इस दुनिया में एक मुसाफिर समझती है आत्मा, वो कभी लेन देन के मामले में, ऊंच नीच के मामले में, निंदा स्तुति के मामले में, लाभ हानि हो किसी प्रकार की, लाभ भी हो तो ज़्यादा ना खुश होते, हानि हो तो ज़्यादा दुखी नहीं होते, एक समान रहते हैं। जय पराजय हो एक समान रहते हैं, हाय तौबा नहीं करते हैं। तो अभी अभी आकारी और अभी अभी निराकारी का अभ्यास करना है मेडिटेशन में। तो इस तो ये अभ्यास ही हलचल में अचल बना देगा। तो हलचल जब आती है तो उसमें अचल बनने के लिए हम कैसे करें, इसको और गहराई से समझने के लिए आप ब्रह्मा कुमारी इस गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में जाकर के इसकी और विद्या ले सकते हैं, वो भी निःशुल्क आपके ही ब्रह्मा कुमारी सेंटर में, जो कि आपकी सिटी में होगा या आपके गली गलीचे में होगा। इसी के साथ में आपकी शुभ रात्रि हो। ओम शांति।